हेलो, आज हम डिस्कस करने वाले हैं CUCET 2021 को लेकर क्या लेटेस्ट अपडेट है, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और एडमिशन्स कैसे होंगे इस ईयर, JNU की बात कर लें हम, जामिया की बात कर लें, DU की बात कर लें, इससे रिलेटेड जो है क्या अपडेट है ये भी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। हम एक एक करके यूनिवर्सिटीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। तो आइए हम बात करते हैं एक एक करके यूनिवर्सिटीज़ के बारे में। तो आप ये पूरा Article रीड कर सकते हैं, Article का Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए बात करते हैं सबसे पहले JNU। तो JNU के जो एंट्रेंस टेस्ट होने के चांसेस हैं, एंट्रेंस टेस्ट तब होंगे जब सिचुएशन ठीक होगी। अब बात करते हैं application form कब आएगा। JNU के application form आने के चांसेस है जून एंड तक के आपके application form आ जाएंगे, ठीक है। और JNU का जैसे कि आप लोग को पता है कि जो JNU का एंट्रेंस एग्जाम है वो NTA conduct करवाती है, तो application form जैसे ही आएंगे उसके रिगार्डिंग आपको वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम जामिया मिलिया इस्लामिया के बारे में। तो जामिया मिलिया इस्लामिया के बारे में अगर हम बात करें तो जामिया मिलिया इस्लामिया का application form निकल गया है। Application form फिल करने की यूनिवर्सिटीज़ की लास्ट डेट 30 जून 2021 है। तो जो बच्चे फॉर्म फिल करना चाहते हैं जामिया मिलिया इस्लामिया का application form फिल कर सकते हैं। देखिए इसके बारे में हम रीड कर लेते हैं। जामिया के मीडिया और जनसंपर्क अधिकारी अहमद अजीम कहते हैं कि विभिन्न पाठ्यक्रमों में परीक्षा के परिणामों के आधार पर प्रवेश दिया जाता है। सीबीएसई मूल्यांकन मानदंड के तहत अंक प्रदान किए जाएंगे। यदि कोई छात्र सीबीएसई मूल्यांकन के बाद पात्रता मानदंडों को पूरा करता है तो वे प्रवेश परीक्षा दे सकेंगे। यानी आप एंट्रेंस टेस्ट तभी दे सकेंगे जब आप एलिजिबल होंगे, जो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है। जैसे कि आप किसी कोर्स के एंट्रेंस टेस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो उसके लिए आपके मिनिमम मार्क्स होने चाहिए। जैसे हम बात करें कि आप अगर यूजी कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो एक मिनिमम कंडीशन होती है कि क्लास ट्वेल्थ में आपके मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए या 55% मार्क्स होने, जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है आप जिस कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं आईपी यूनिवर्सिटीज़ के बारे में। तो आप लोगों को पता है कि आईपी यूनिवर्सिटीज़ का भी application form आ गया है, उसका भी आप application form फिल कर सकते हैं। ये देखिए आईपी विश्वविद्यालय के कुलपति महेश वर्मा ने कहा कि बोर्ड परीक्षा रद्द होने से प्रवेश प्रक्रिया प्रभावित नहीं होगी, क्योंकि प्रवेश ऑनलाइन Common Entrance Test के माध्यम से किए जाते हैं। एडमिशन के लिए केवल छात्रों को अपनी परीक्षा उत्तीर्ण करने की आवश्यकता है, यह उन्हें प्रवेश परीक्षा के लिए योग्य बनाएगा। बता दें कि पिछले साल से ही आईपी विश्वविद्यालय द्वारा प्रवेश परीक्षा का आयोजन ऑनलाइन किया जा रहा है। तो देखिए कोई भी यूनिवर्सिटीज़ अगर हम बात करें, अगर उस यूनिवर्सिटीज़ में एंट्रेंस टेस्ट होते हैं तो वहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम वहाँ है जहाँ एंट्रेंस टेस्ट नहीं होते थे, मेरिट बेसिस पर एडमिशन होते थे, तो प्रॉब्लम सिर्फ और सिर्फ वहाँ थी। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि क्लास ट्वेल्थ का जो बोर्ड मार्क्स हैं, किस बेसिस पर आपके मार्क्स बनेंगे उसका क्राइटेरिया आ गया है। यहीं पर आप जो है रीड कर सकते हैं, ये अंबेडकर विश्वविद्यालय का भी चेक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के बारे में। दिल्ली विश्वविद्यालय DU के कार्यवाहक कुलपति पीसी जोशी ने कहा कि स्नातक पाठ्यक्रमों में प्रवेश, स्नातक यानी ग्रेजुएट के बारे में बात करें, बारहवीं कक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर दिया जाएगा। संभवतः पंद्रह जुलाई से प्रवेश प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। हालांकि central universities common entrance test एक अच्छा तरीका हो सकता है क्योंकि यह अखिल भारतीय योग्यता पर आधारित होगा, इसलिए भविष्य में इसके लागू होने की संभावना है। तो जहां तक कि अगर हम बात करें तो इस ईयर भी दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन होने के चांसेस अगर हम बात करें तो मेरिट बेसिस पर ही हैं, CUCET होने के चांसेस बहुत ही कम हैं। लेकिन अगर हम बात करें अपडेट के बारे में बात करें कि अपडेट कब तक आ सकता है, जैसे कि पता है कि आप लोगों को सीबीएसई का इवैल्यूएशन क्राइटेरिया क्या रहने वाला है वो आप लोगों को अब सब तक आपको सबको पता चल गया होगा। तो कहीं ना कहीं जो है इसके रिगार्डिंग अब लेटेस्ट अपडेट आप कह सकते हैं कि एक से दो दिन में अपडेट आ जाएगा कि जो CUCET होना है या नहीं होना है। अगर CUCET होना होगा तो कहीं ना कहीं आपको इसी मंथ अपडेट किया जाएगा, और अगर इस मंथ आपको अपडेट नहीं आता है तो कहीं ना कहीं CUCET इस ईयर पॉसिबल फिर नहीं हो पाएगा, क्योंकि CUCET होगा तो आपको सफिशिएंट टाइम दिया जाएगा एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन करने के लिए। ऐसा नहीं है कि आज CUCET का नोटिफिकेशन आएगा, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे और आपका एक महीने में ही सब कुछ हो जाएगा, नहीं, आपको सफिशिएंट टाइम दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं जो है अभी भी अगर हम बात करें तो CUCET एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, लेकिन तभी हो सकता है जब सफिशिएंट टाइम आप लोगों को दिया जाए। तो अभी आप लोगों को क्या अपडेट है ये मैंने आपको बता दिया, और जैसे ही अब लेटेस्ट अपडेट आएगा, लेटेस्ट अपडेट हो सकता है आज भी आ जाए, कल भी आ जाए, परसों भी आ जाए, तो कहीं ना कहीं जो है जल्द और अपडेट्स आएंगे। तो जैसे ही अपडेट आएगा आपको मैं वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दूंगा। तो अभी तक के क्या अपडेट्स हैं, एप्लीकेशन फॉर्म किस किस के निकल गए, जामिया हमदर्द के भी एप्लीकेशन फॉर्म निकल गए, आईपी यूनिवर्सिटीज़ के भी, जामिया मिलिया इस्लामिया के भी, Aligarh muslim universities के भी, तो इन यूनिवर्सिटीज़ के एप्लीकेशन फॉर्म निकल गए हैं। आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहें फिल कर सकते हैं, और अदर यूनिवर्सिटीज़ के जैसे जैसे एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे आपको वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। ठीक है, थैंक यू।